सुन बैं, सोने जा रहा है, खाना आने के बाद उठा लेना बाब भाई, चलो कोई तो आया, वरना मैं ये जेल में वर्दी वालों की मुझ देख देख कर दिन ही मरनू जाता है मेरा वैसे ही मेरा नाम समीर है, ओ भाई, हलो, बगवान ने जबान दी है कि नहीं दी है जबान तो दी है, और बोलने के अकल है, शब्द हर की सुए बरबाद नहीं की जाते क्या लाइन बोली है भाई, कौन सी मूवी से सुना है, वैसे ये बताओ, तुम्हारा नाम क्या है राम नाम भगवान वालो और काम राक्षर सुवाला अरे हाला तुने भगवान तक को राक्षर बना दिया था, मैं तो यार मेरी बात है पड़े नहीं पड़ रही, छोड़ ये साब, पहले में को ये बता, तु है कहां से? जनकपुर अच्छा अच्छा चलो खाना खाले, आज कुछ अच्छा लग रहा है जहीलेट की रोड़े पक हम नहीं खाते भाई, तुम हो कौन? जब से आये हो, तब से भारी-बारी शाद फेके मारे जा रहे हो मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है सब सर के उपर जा रहा है मेरे लेकत, लेकत है हैं तो आप इधर कैसे? तू से आप? भाई, मा ने सिखाया था सरस्वती जिनको प्रसन होती है ना उनकी इज़त करनी चाहिए चलो, किसी को तो समझ आया मतलब? कुछ नहीं हाँ, तुम पूछ रहे थे न कि आप यहां कैसे? हाँ, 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 वो यह तो पूछ रहे हैं आप यहां कैसे? बड़ी लंबी कहान ही है उतना सबर है हम कहीं भागे नहीं जा रहे हैं रात काफी जवान है अभी सुनो मैं जनकपूर के एक छोटे से गाव से आया हुए अग बड़ी सपने देखने वाला लड़का था बचपन से अच्छा लिखता था तो बहुत तारीफे मिली मा, बाबा, सब खुश थे क्योंकि उनका बेटा उनका नाम रुशन कर रहा और इसलिए फिर मैंने साहित्य में ग्राइजेशन तंप्लिक कर रहा पर मेरी माबाव की उसी ताइब अच्छले में मोटा हुए मैं बहुत सहम गयता उस्ते में लग रहाता कि खुदा भी अब मुझसे नाराज हो गय है अब भी पूरी हिम्मत के एक साथ खड़ा हूँ जिन्दा हूँ जीना तो पड़ेगा यह सोचकर मैंने फिर से लिखना शुन कर दिया अपनी किताब अपनी काबिल से पूरी की पब्लिशर के पास गया तो इन्होंने सरस्वती तक को लश्मी से खरीद रहाता मुझसे पैसे मांगे और ना दे पाया तो मेरी किताब किसी और के नाम पर पब्लिश करवाने की धंकी देने लिए यह सोचकर मैंने पूलिस से मुझत मांगे तो लेकिन पूलिस नहीं उस पब्लिशर से रिशुत लेकर उल्टा मुझे को ने गाठे रहा हूँ अरे अरे फिर उसल उसल जी इंसाइट की जिन्द गेके सासु किता रहा हूँ और वसी उसलों के वज़ए से मैंने मेहत करके पैसे जमा करना शुरू कर लिया था क्या क्या कई जड़ पोचा लगा ताकि इतने पैसे जमा कर जबू कि मेरी किता पब्लिश होई कि नहीं पर ऐसा क्यूं प्यूंद ने पास पहुचा उन्हों ने दौपशे मेरी स्क्रिप्चुरा लेता और वही स्क्रिप्ट जादा पैसे लेकर किसी ओर के नाम से पब्लिश कर दे तो पिर आपने किया क्या उस्सु फिर से उसलों ने मजबूर किया और फिर से में कालुन के दर्वाजी पर कि दिल तो एक बार बार जमीर कैसे और फिर मैंने अपने एक लड़ाई शुरू कर देते हैं मैंने बड़े-बड़े अपसोरों से मिलना शुरू कर दिया था और उसी समय मेरी मुलाकात पत्रकार निशा से हुद कर दो है को एसलों कर बोथ मदद के युज़े एक अड़र। निशाय ने मुझे मदद करने का भरौसा देला कि उसनी उस्था पुब्रेश्र के खिलाब कर बीड़े जारी कर देडिक बोथ मदद की ती उसने मेरी और कुछी स emergency तक कुछी दिनों में हमारी दोस्ती आगे बढ़ती हम उन पब्लिस्टों के खिलाब आवा गड़ा लें और बस यही चीज मेरे लिए महबद बना इसके लिए इसको अगवा कर लेता उसके लोग बना और मुझे कॉल किया मुझे लोकेशन बताए और जब में उस लोकेशन प उसने उन लोगों ने उसका कतल कर दिया था और नाजा ने कहां से वहाब और पोलिस आ गई और उसके खुन के इल्जाम में मुझे जवा अंदर कर दिया भाई अच्छे लेगों के साथ नहीं ऐसा ही होता है हम दर्दी भी कैसे चताओं दर्दी नहीं समझ पाऊंगा मैं अले घंजी चलिए आपके पापा आएं बाबा वो गुजर नहीं गये थे अरे नाशा किया है क्या कौन से बाबा गुजरे इनको लेने आए पर वैसे भी ट्राफिक रूल तोड़ने की इतनी सज़ा होती है चलिए शुक्रया समीर किसी को बताना मत नए किताब की कहानी थी एचल आया आया मुण झाल आया